पेरेंट्स, hyper activity कैसे काम डाउन करना है वो अगर जानना है तो मेरा वीडियो शुरू से लास्ट तक देखना। काफ़ी पेरेंट्स कंफ्यूज रहता है कहाँ से शुरू करें, तो मेरा वीडियो देखिए, मैं जैसे टिप्स बताया कहाँ से शुरू करना है, फर्स्ट क्या शुरू करना है, ऐसे ही आप लोग शुरू कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, Rina Atharva channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, आज मैं टिप्स बताऊंगी जो बच्चा Hyper है आप कहाँ से शुरू करेंगे, क्योंकि मेरे चैनल पे काफ़ी सारे Hyper activity है, कौन से एक्टिविटी पहले शुरू करना है उसके ऊपर और आप लोग को नॉलेज नहीं होता है। तो अगर आप चाहते हो आपका बच्चा काम डाउन हो जाए तो मेरा वीडियो शुरू से लास्ट तक देखना पड़ेगा। और जो मेरा चैनल पे नया है सब्सक्राइब कीजिए, और भी बहुत अच्छा अच्छा एक्टिविटी मिलेगा जो कोई पर नहीं मिलेगा। तो पेरेंट्स, फर्स्ट आपको बच्चे को काम डाउन करने के लिए जिम बॉल एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है। जो मैंने अथर्वा के साथ किया वो नॉलेज ही मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। और अथर्वा के साथ आ, मैं जहाँ थेरेपी लेने जाती थी, सिर्फ अथर्वा के साथ नहीं, मैंने देखा जितना Hyper बच्चा था सबके साथ यही एक्टिविटी करती थी वो जो थेरेपिस्ट था। और थेरेपिस्ट लोग ऐसे ही नहीं जो किताब पढ़ के थेरेपिस्ट बन गया, उन लोग के लिए एक ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट जो बनता है उसको साइंस लेके उसको पढ़ाई करना पड़ता है, उसके बाद उसको फोर मतलब फोर इयर्स फिर कोर्स करना पड़ता है ऑक्यूपेशन थेरेपी के लिए। ऐसे नहीं है जो ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट का बुक पढ़ लिया, मैं कोई वो देख लिया, कोई मैगजीन देख लिया, गूगल सर्च कर लिया और मैं ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट बन गया, ये नहीं है। मेरा जो थेरेपिस्ट था वो साइंस लेके पढ़ा था और आ, मतलब चार साल उसका कोर्स था। चार साल कोर्स करके फिर बहुत ही इंटेलिजेंट और एक्सपीरियंस के साथ वो बच्चों के साथ एक्टिविटी करती थी। उसके पास जितना बच्चा जाती थी कुछ ना कुछ इम्प्रूवमेंट करती थी, और जो माँ मेहनत करती थी उसका बच्चा बिल्कुल परफेक्ट हो जाते थे। तो फर्स्ट कौन सा एक्टिविटी अथर्वा के लिए दिया था वो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, कौन सा कौन सा। अगर आप लोग चाहो तो मेरा वीडियो फॉलो कर सकते हो, अगर नहीं भी चाहो फॉलो नहीं करना है मत करो, लेकिन मैंने कैसे मेरे बच्चे को कौन सा एक्टिविटी से शुरू करने के लिए थेरेपिस्ट ने बोला था और कहाँ से मैंने शुरू किया और कहाँ जाके मेरे बच्चा hyper activity calm down हुआ। फर्स्ट जिम बॉल एक्सरसाइज दिया था और स्विंग करने के लिए, स्विंग का वीडियो भी है, जिम बॉल एक्सरसाइज की भी वीडियो है, वो सुबह शाम करने के लिए बोला था। वीडियो में डिटेल्स है, मेरा चैनल पे वीडियो है, आप लोग देख सकते हो। तो gym ball exercise first स्विंग करना सेकेंड, और pulling pushing third, pulling pushing जो वीडियो है वो थर्ड। फिर फोर्थ दिया था एक्टिविटी, जैसे भारी सामान उठा के इधर से उधर लेके जाओ, मतलब जब तक बच्चा थक ना जाए, दस बार हो पंद्रह बार हो, वो वो वाला एक्टिविटी। फिर दिया था एनिमल वॉक। एनिमल वॉक के अंदर जो इजी वाला है, जैसे क्रैब वॉक है वो छोटा बच्चा नहीं कर सकता है, बियर वॉक और क्रोकोडाइल वॉक छोटा बच्चा कर सकता है। अथर्वा को फास्ट दिया था थ्री इयर्स में बियर वॉक और क्रोकोडाइल वॉक। जब अथर्वा सिक्स इयर्स की हो गया था तब क्रैब वॉक शुरू किया था। क्रैब वॉक करना मुश्किल होता है। फिर पुलिंग पुशिंग हो गया, जिम बॉल एक्सरसाइज हो गया, फर्स्ट जिम बॉल एक्सरसाइज, फिर एनिमल वॉक, फिर पुलिंग पुशिंग, फिर जंपिंग। जंपिंग करना सिखाना है, ट्राम्पोलिन के ऊपर जंपिंग करना है बच्चे को। ट्राम्पोलिन के ऊपर, जिसके पास ट्राम्पोलिन नहीं है, जो थेरेपी सेंटर नहीं जा सकता है, उसके पास अगर जिम बॉल हो तो जिम बॉल के ऊपर आपको बच्चे को जंपिंग करना सिखाना है। तो वो ग्रोस मोटर स्किल होता है बच्चे को, पैर में मतलब वो स्ट्रांग हो जाता है पैर का मसल टोन। और फिर क्या करना है बच्चे को, जंपिंग करना, क्रॉस करके जंपिंग करना, कोई चीज़ों के ऊपर से जंपिंग करना, ये करना पड़ता है। ये सारे मैंने अथर्वा के साथ किया, तब जाके अथर्वा इस लेवल पे आया। और साइकिलिंग एक्टिविटी मेरे थेरेपिस्ट ने बोला था साइकिलिंग, क्योंकि अथर्वा की पैर में जान नहीं था, मतलब ताकत कम था, जंपिंग नहीं था, इसलिए अथर्वा को पाए पैर का मसल टोन स्ट्रांग करने के लिए साइकिलिंग करना ज़रूरत होता है। तो साइकिलिंग एक्टिविटी मेरे थेरेपिस्ट ने नहीं बताया था कि साइकिलिंग एक्टिविटी करोगे तो तुम्हारा बच्चा काम डाउन हो जाएगा, बाकी Hyper activity की ज़रूरत नहीं है, ये नहीं बोला था। साइकिलिंग की भी ज़रूरत है। साइकिलिंग करने से अटेंशन बढ़ता है, फोकस बढ़ता है, साइड करना, क्रॉस मतलब रोड क्रॉस करना, साइकिलिंग बहुत अच्छा एक्टिविटी है। लेकिन पेरेंट्स ये इस गलतफहमी में मत रहो जे आपका बच्चा बहुत ज़्यादा Hyper है, साइकिलिंग करके काम डाउन हो जाएगा और वॉक करके काम डाउन हो जाएगा, ये नहीं होगा। जिम बॉल एक्सरसाइज में क्या होता है, बच्चे के बॉडी में जो हलचल मचता है, उनके बॉडी के अंदर एक हलचल मचता है जो वो बता नहीं सकता है। कुछ नीड की ज़रूरत है, कुछ प्रेशर की ज़रूरत पड़ता है, कुछ प्रेशर चाहिए उनका बॉडी में। ये gym ball exercise, pulling pushing, body pressure, मालिश, ये करने से उनका बॉडी का जो नीड होता है वो पूरा होता है। धक्का मारने का, फिर उनको डीप प्रेशर देना, ये करने से उनका बॉडी का जो नीड वो पूरा होता है, तब जाके बच्चा धीरे धीरे काम डाउन होता है। और साइकिलिंग भी कराना ज़रूरी है। साइकिलिंग करने से बच्चे को फोकस बहुत अच्छा से आता है, क्योंकि इन बच्चों के लिए साइकिलिंग करना बहुत ही मुश्किल है। साइकिलिंग सिखाना आसान काम नहीं है। रोड से साइकिल चलाना और साइड करना, ये बहुत ज़्यादा ही डिफिकल्ट है इनके लिए। अगर कोई अगर अपना बच्चे को सिखाना चाहते हो तो ज़रूर सिखाओ। साइकिलिंग सिखाने की वीडियो भी मैंने अपलोड किया है, वो देख सकते हो कैसे मैंने अथर्वा को सिखाया था। अथर्वा फिफ्टीन डेज में साइकिलिंग सीख गया था। साइकिलिंग सीखने से अटेंशन बहुत अच्छा आता है बच्चे को, क्योंकि पैर में भी उनका ग्रोस मोटर स्किल का काम होता है, मतलब मासल टोन इतना स्ट्रांग होता है। फिर जंपिंग सीख जाता है साइकिलिंग सीखे तो, फिर चलते चलते गिरना बंद हो जाता है। तो इसलिए साइकिलिंग भी करने की ज़रूरत है। लेकिन ये मत सोचो साइकिलिंग करके आपका बच्चा, आप कोई भी Hyper activity नहीं कराओगे, सिर्फ साइकिलिंग कराओगे तो आपका बच्चा काम डाउन हो जाएगा। आपका बच्चा सीवियर हो तो साइकिलिंग करके कोई काम डाउन नहीं होगा, क्योंकि थेरेपिस्ट लोग ऐसे ही फालतू बैठा हुआ नहीं है। थेरेपिस्ट उन लोग पढ़ाई करके फिर थेरेपिस्ट बना है। उन लोग जो हिसाब से बोलता है वो हिसाब से हमें फोकस करना चाहिए। हम पेरेंट्स हैं, हम कोई थेरेपिस्ट नहीं है। हमें हम अगर कोई एक्स्ट्रा बना के नॉलेज देंगे तो वो फालतू बकबाजी होगा। जो थेरेपिस्ट ने जैसे जैसे बच्चे को देता है उसके ऊपर फोकस करके हम आपको बता सकता है, और आप लोग चाहे तो आप वो अप्लाई कर सकता है अपने बच्चे के ऊपर। हम ये नहीं कहेंगे जो अथर्वा को ये सारे काम करके काम डाउन हो गया तो आपका बच्चा भी काम डाउन होगा। तो आप लोग अगर ये करेंगे तो शायद आपको रिजल्ट मिल जाएगा। मैं ये नहीं बोलूँगी जे अथर्वा काम डाउन हो गया तो आप लोग काम डाउन, आपका बच्चा काम डाउन हो जाएगा। करेंगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा, तब आपको पता लगेगा काम डाउन होता है क्या नहीं होता है। क्योंकि थेरेपी जहाँ लेने जाती थी सारे Hyper बच्चे के साथ यही एक्टिविटी होता था। और हर एक बच्चे का प्रॉब्लम अलग होता है, लेकिन Hyper बच्चे का जो प्रॉब्लम, जो Hyper है वो Hyper है, उसका कोई अलग प्रॉब्लम नहीं होता है। Hyper बच्चे का क्या प्रॉब्लम होता है, वो सीटिंग में प्रॉब्लम होता है, एक एक जगह बैठ नहीं सकता है, वो इधर उधर घूमता रहता है, रन करता है, हाथ छोड़ दो तो भाग के चला जाएगा, कोई पर जाएगा चिल्लाएगा, मतलब वो खुद से नहीं करता है। उनका बॉडी के अंदर कुछ ऐसे हलचल मचता है, ऐसे सिचुएशन उनका बॉडी के अंदर होता है तो वो ऐसे करता है। उसके ऊपर अगर हम ऐसे एक्टिविटी कराएंगे जो उसका बॉडी में कुछ नीड की ज़रूरत होता है, अगर आपको अच्छा ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट मिल जाए तो आप उनसे बात करके देख लेना, तो वो भी बोलेगा बच्चे का बॉडी में कुछ नीड, कुछ ज़रूरत चाहिए, कुछ प्रेशर चाहिए उनका, जो बता नहीं सकता, इसलिए हलचल मचता है और बच्चा भागता रहता है। इसलिए आप लोग को ये सारे एक्टिविटी करने की ज़रूरत है। अपना थेरेपिस्ट से बात करके Hyper activity ज़रूर कराइए। और वॉक करना भी अच्छा होता है। वॉक करने से क्या होता है, बच्चे को वॉक करने का जो कॉन्सेप्ट, रोड में चलने का जो कॉन्सेप्ट, राइट लेफ्ट की जो कॉन्सेप्ट, अटेंशन अच्छा आता है। फिर वॉक करना कोई बुरी बात नहीं है, आप वॉक भी करा सकते हो।
लेकिन ये गलतफहमी में मत रहो जो वॉक करके और साइकिलिंग करके आपका बच्चा काम डाउन होगा। वो होता है शायद जो माइल्ड है, जो मतलब जिसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है वो बच्चा हो सकता है। मैं बता रही हूँ, वो भी मेरा कोई नॉलेज नहीं है, क्योंकि जितना बच्चा मैंने देखा और मेरे कांटेक्ट में कम से कम पाँच सौ पेरेंट्स मेरे कांटेक्ट में है, मेरे फ़ोन नंबर के साथ है। ऐसे कोई पेरेंट्स अभी तक मुझे नहीं पूछा जे मैम मेरा बच्चा बिल्कुल काम डाउन हो गया। हर एक माँ की एक ही क्वेश्चन रहता है मेरे पास जे अथर्वा इतना अच्छा काम डाउन कैसे हो गया, इतना अच्छा से अथर्वा कैसे बैठता है। जब वीडियो बनाने के लिए बैठता है, आप लोग को भी देखा मेरा बच्चा इधर उधर भागना या ये करना वो करना नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि थेरेपिस्ट की बात मैं भगवान की बात मान के एक्टिविटी कराया। मैं साइकिलिंग करके मेरा बच्चे को काम डाउन नहीं कराया, मैं वॉक करके मेरे बच्चे को काम डाउन नहीं कराया। साइकिलिंग मैंने कराया, अभी भी मैं कराती हूँ, उसका फोकस बढ़ाने के लिए, उसका ग्रोस मोटर स्किल, उसको चलते चलते गिर जाने के लिए, उसको पैर में ताकत नहीं था, पैर का मासल टोन स्ट्रांग नहीं था, उसका अटेंशन बढ़ाने के लिए। फिर वो साइकिलिंग में थक भी जाता है, तो साइकिलिंग करके थकने के वजह से ये नहीं होता है जो उसको बॉडी का जो हालचाल, जो प्रेशर, वो कम होता है, नहीं होता है। कोई कुछ भी बोले पेरेंट्स, आप अपना ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट से बात करके फिर आप जैसे जैसे बताता है ऐसे ऐसे ही Hyper activity कीजिए। और काफ़ी बच्चा जिनमें कैसे होता है, मैंने और भी काफ़ी बच्चा देखा जिनमें ज़्यादा मतलब Hyper नहीं है जो बच्चा। कलकत्ता से भी एक पेरेंट्स का फ़ोन आता है, उसका बच्चा साढ़े चार साल की है, मैं नाम नहीं बताना चाहती हूँ। उसका बच्चा Hyper है, लेकिन कैसे है पता है, हर एक वीडियो मुझे भेजता है, कभी कभार इधर से उधर जाता है, कभी उधर से उधर जाता है, मतलब उतना नहीं है जे उसको रुकना मुश्किल है। तो वो पेरेंट्स से मेरे बात होता है, हर रोज ही कांटेक्ट होता है, तो वो क्या बोलता है, वो ज़्यादा उसको बच्चे को Hyper activity नहीं कराया, फिर भी उसका बच्चा काम डाउन होके बैठ के एक्टिविटी करता है, वो भी बच्चे को साइकिलिंग कराता है। और वो माँ खुद मेरे से बोला, वो कोई यूट्यूबर नहीं है, वो नॉर्मल एक मतलब माँ है जो मेरा वीडियो भी फॉलो करता है, मेरे साथ बात भी करता है, मेरे से काम भी लेता है। तो उसको बच्चे को देख देखती हूँ मैं, वीडियो कॉल में भी बात होता है, तो कभी कभी इधर से उधर उधर, तो नॉर्मल बच्चा भी कभी इधर से उधर कभी उधर से उधर जाता है, अटेंशन नहीं रहता है, तो वो माइल्ड माइल्ड ऑटिज्म है। तो उसको बच्चे को देख के मैं उसको तो असेसमेंट नहीं किया, मैं पढ़ाई भी नहीं किया, लेकिन उसको बच्चे को देख के ही मैंने फर्स्ट टाइम ही उसको बोल दिया था तुम्हारा बच्चा माइल्ड है।
फिर उन्होंने बोला आपको कैसे पता लगा? मैंने बोला उसका हालचाल देख के मुझे आइडिया हुआ, क्योंकि मैं सीवियर बच्चा मेरे बच्चे के साथ डील किया, सीवियर और माइल्ड बच्चा देख के मुझे पता लग जाता है। फिर वो पेरेंट्स मेरे को बोला हाँ मेरा बच्चा माइल्ड है, असेसमेंट हुआ तो वो माइल्ड है। तो पता है उसका माँ Hyper activity ज़्यादा नहीं करता है, दो दिन में एक दिन, चार दिन में एक दिन, फिर भी उसका बच्चा काम डाउन हो गया। क्यों काम डाउन हो गया पेरेंट्स? उसके अंदर ज़्यादा हाइपरनेस नहीं है, उसका बॉडी में ज़्यादा हालचाल नहीं है। अगर जिसका बॉडी में ज़्यादा हलचल मचे, वो बच्चा अगर दस बारह साल का भी हो जाए, अगर आप ठीक से Hyper activity नहीं करोगे पेरेंट्स, आपका बच्चा भागते ही रह जाएगा। फिर आपको मेडिसिन देने की ज़रूरत पड़ेगा। जब तक मेडिसिन दोगे तब तक बच्चा काम डाउन रहेगा, जब मेडिसिन का असर ख़त्म हो जाएगा तब आपका बच्चा भागने लगेगा। आज एक पेरेंट्स का फ़ोन आया था, उसका बच्चा बैठ नहीं सकता है, बारह साल की हो गया। ये झूठ नहीं है, मेरे कांटेक्ट में मेरा फेसबुक में पेज है, मेरा फेसबुक में ग्रुप है, सारे ऑटिज्म मदर वर्क करके Rina Atharba channel है। हर जगह पे मेरा, सिर्फ यूट्यूब में चैनल नहीं है, हर जगह पे लोग मुझे फॉलो करता है, हर जगह मुझे इतना इज्जत मिलता है। आप लोग मुझे इतना इज्जत देते हो, इतना प्यार करते हो, क्यों करते हो? मेरे काम अच्छा होता है इसलिए। अगर मैं फालतू के काम बताऊंगी, आप लोग थोड़ी बैठे हो, आपके पास टाइम थोड़ी होता है जो फालतू की बात सुनने के लिए आप लोग बैठे रहोगे। मैं काम इतना अच्छा से बता देती हूँ, हर एक पेरेंट्स का मैं रिप्लाई देती हूँ, जितना मेरा नॉलेज है और जितना मैंने अथर्वा के साथ Hyper activity करके उसको काम डाउन किया वो। और भी दो Hyper activity आपको मिलेगा। अथर्वा की तबीयत बिल्कुल वो Hyper activity करने में बहुत ज़्यादा ताकत लगता है, इसलिए मैंने अभी शेयर नहीं कर सकती हूँ। अथर्वा को अभी भी एक महीना रेस्ट की ज़रूरत है। जब अथर्वा रेस्ट करके ठीक हो जाएगा तब मैंने वो वाला Hyper activity शेयर करूँगी, वो भी आप लोग ज़रूर देखिए, ज़रूर कीजिए। उसमें क्या है, बच्चे को उल्टा लटकना, बच्चे को हैंगिंग कराना, फिर कोई चीज़ों के नीचे से जाना, जैसे मिलिट्री आर्मी लोग जैसे ट्रेनिंग देता है उस टाइप का एक एक्सरसाइज है। मैं ऐसे मुंह पे बताऊंगी तो आप लोग को समझ नहीं आएगा। मैं कोई भी एक्टिविटी मैं भावोली बोलना नहीं चाहती हूँ, मैं मुंह से बोलना नहीं चाहती हूँ। हर एक एक्टिविटी मैं अपना बच्चों के साथ अप्लाई किया और अपना बच्चों से करवा के ही फिर मैं आप लोग को दिखाती हूँ। बच्चों के साथ कराएंगे तभी तो आपको पता लगेगा बच्चे को साथ कैसे करना है। तो ये है Hyper activity. फर्स्ट आप लोग जिम बॉल जरूर कराइए, स्विंग जरूर कराइए। ये कभी नहीं सोचना स्विंग नहीं कराना, स्विंग की बहुत ज़रूरत होता है, इनका बॉडी का हालचाल बहुत जल्दी ख़त्म करता है। मैंने थ्री इयर्स अथर्वा को स्विंग कराया। हर एक एक्टिविटी ऐसे नहीं है मैं दो महीना करके छोड़ दिया। अभी दो हज़ार पंद्रह से लेकर अथर्वा Hyper activity शुरू किया। अभी भी मैं अथर्वा को Hyper activity कराती हूँ। क्यों कराती हूँ? मेरा बच्चा इतना Hyper था, मैं चाहती हूँ आगे बड़ो एज में जाके भी कभी अब अथर्वा Hyper ना हो। मेरा यही उम्मीद है कि मेरा बच्चा बिल्कुल नॉर्मल जैसे बैठे रहे। अभी भी कभी कभी मेरा बच्चा Hyper हो जाता है, जब उसको तबीयत ख़राब हो जाता है, जब उसको एंटीबायोटिक मेडिसिन पड़ता है। ये थेरेपिस्ट ने मुझे बोल दिया था जब जब बच्चा बीमार पड़ेगा तब तब Hyper activity आने की चांस रहेगा। जब वेदर चेंज होता है तब भी अथर्वा के अंदर थोड़ा बहुत चेंज आ जाता है। इसलिए मैं अभी भी पेरेंट्स रुका नहीं हूँ, अभी भी मैं पूरा उसको Hyper activity देती हूँ। अभी एक महीना से Hyper activity बंद है क्योंकि उसका तबीयत ख़राब है। और थेरेपिस्ट ने हमेशा बोलता है बच्चे को जब तबीयत ख़राब हो, कम से कम बच्चे जब तक नॉर्मल ना हो जाए, उसके अंदर ताकत ना आ जाए, Hyper activity बिल्कुल नहीं देना, उसमें बच्चा और भी कमज़ोर हो जाएगा। और एक तो हमारा बच्चे के अंदर इम्यूनिटी पावर कम रहता है, इसलिए उनको अच्छा डाइट देना है, अच्छा खाना खिलाना है, उनको स्ट्रांग रखना है और हमेशा फोकस रखना है बच्चा बीमार ना पड़े। हमारा बच्चा जब बीमार पड़ता है, अगर आप मेहनत करके चार कदम आगे लेके जाओगे और जब बच्चा बीमार पड़ेगा फिर दो कदम पीछे आ जाएगा। क्योंकि ये मेरे साथ होता था। अथर्वा हर हफ्ता में, हर पंद्रह दिन में अथर्वा बीमार पड़ता था। इतना मेहनत करके मैं कुछ उसको सिखाती थी, काम डाउन करती थी, फिर वो जब बीमार पड़ता था पंद्रह दिन ऐसे ही बीमार रहता था, एंटीबायोटिक चलता था, फिर मेरा बच्चा पीछे आ जाता था, फिर मैं मेहनत करती थी, फिर आगे जाता था। ऐसे अप डाउन अप डाउन करके बहुत मुश्किल से मैंने अथर्वा को Hyper activity calm down किया। अभी अथर्वा बाहर जाए, किसी के घर जाए, कोई नहीं बोल सकता है मेरा बच्चा Hyper है। कभी भी इधर से उधर, उधर से उधर, कभी भी फालतू की कोई एक्टिविटी नहीं करता है Hyper वाला। घर पे कभी कभार करता है, लेकिन मना करने से फिर बंद हो जाता है। तो पेरेंट्स, अगर आपको अच्छा लगे तो मेरा Hyper activity का हर एक वीडियो फॉलो करो। और फास्ट कौन सा कौन सा करना है वो तो मैंने बता दिया। काफ़ी पेरेंट्स को ये कंफ्यूज रहता है कहाँ से हम शुरू करें, तो शुरू कैसे करें वो मैंने बता दिया। जो Hyper activity कहाँ से शुरू करोगे। और सिर्फ Hyper activity करने से बच्चे के अंदर इम्प्रूवमेंट नहीं आता है। मैं हर तरफ फोकस किया, सारे एरिया में मैंने फोकस रखा, सारे एरिया की मैंने काम किया। अथर्वा की जो जो नीड था, अथर्वा की हर काम की ज़रूरत थी, इसलिए हर एक्टिविटी मैं थोड़ा थोड़ा करके, Hyper activity तो मैं रोज़ कराती थी, वो कभी बंद नहीं करती थी। जब बीमार पड़ता था तब बंद रहता था, बाकी हर एरिया के काम मैं करती थी। एडुकेशन का एक्टिविटी, स्पीच का activity, listening activity, attention activity, फिर इमिटेशन स्किल का एक्टिविटी, हर एक एक्टिविटी मैं ऐसे नहीं है हर एक एक्टिविटी मैं फिफ्टी फिफ्टी काम कराती थी। हर एक एक्टिविटी टास्क दो तीन करके मैं रोज़ देती थी।
और जो एक्टिविटी अथर्वा सीख जाता था, जब तक नहीं सीखता था हर रोज़ प्रैक्टिस चलता था। जो एक्टिविटी अथर्वा सीख जाता था फिर उसको मैं छोड़ के जो नहीं सीखता था, जो न्यू है, जो उसके लिए डिफिकल्ट है, वो वाला एक्टिविटी फिर मैं शुरू करती थी। जब जब जो एक्टिविटी सीख जाता था वो सेवन डेज में एक दिन मैंने उसके साथ रिवाइज करती थी। सीखने वाला एक्टिविटी बार बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ता है, वो मतलब सप्ताह में हफ्ता में एक दिन आप रिवाइज करो। और Hyper activity एक दिन में रिवाइज नहीं करना, Hyper activity रुकना नहीं है, रोज़ करना है। एक बच्चा नाइन इयर्स की, एक बच्चा ट्वेल्व इयर्स की, एक बच्चा एट इयर्स की, एक बच्चा सेवन इयर्स की, ऐसे फाइव हंड्रेड पेरेंट्स का मैसेज, फ़ोन, ऑडियो मैसेज आता है मेरे पास, उनका बच्चा अभी तक काम डाउन नहीं हुआ। इसलिए पेरेंट्स, मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है आप सबसे, प्लीज़ आप लोग बच्चे को पहले काम डाउन कराओ। काम डाउन कराओगे तो आपका बच्चे का बॉडी का हालचाल कंट्रोल होगा, तो आपका बच्चा इतना अच्छा अटेंशन देगा जो आप सोच भी नहीं सकते हो। उनका बॉडी का हालचाल अगर आप ख़त्म नहीं कर पाओगे, आप स्पीच पे काम करो, अटेंशन पे काम करो, आई कॉन्टैक्ट पे काम करो, बच्चा attention, eye contact, speech, imitation करने में बच्चे को मुश्किल होता है। फिर आप इरिटेट हो जाओगे, बच्चे को मारोगे, ये कभी नहीं करना। उसके अंदर जो हालचाल है पहले वो ख़त्म करो, Hyper activity करो, Hyper activity के साथ बाकी एक्टिविटी करते रहो। और वेस्टिबुलर जो एक्सरसाइज है वो भी Hyper activity के अंदर आता है, वो भी करना है। और फिर क्रॉसिंग एक्टिविटी वो भी करना है। मतलब ऐसे नहीं है आप एक एक्टिविटी लेके पड़ा रहोगे और आपका बच्चा काफ़ी हद तक नॉर्मल हो जाएगा। अगर अस्सी परसेंट नॉर्मल आप लाना चाहते हो तो हर तरफ फोकस करना पड़ेगा। एक साइड फोकस करोगे तो ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं ला पाओगे। हर तरफ फोकस करना है, थोड़ा थोड़ा करके करो, लेकिन हर एक एक्टिविटी करना है। मतलब fine motor, gross motor, hyper activity, gym ball, hyper activity तो रोज़ करना है, उसके लिए तो मैं बोलूँगी कभी नहीं छोड़ना, जब तक बच्चे का तबीयत ठीक है रोज़ कराओ। और बाकी थोड़ा ग्रोस मोटर स्किल का एक्टिविटी कराओ, थोड़ा वो कराओ। ग्रोस मोटर स्किल का भी Hyper activity में आता है, वो भी रोज़ कराना चाहिए, मैं तो रोज़ कराती हूँ। ग्रोस मोटर के अंदर क्या है, animal walk, pulling, pushing, jumping, ये रोज़ कराओ। और वॉकिंग करने अगर ले जा सकते हो तो वॉकिंग करो। और वॉकिंग करने के टाइम हमेशा बच्चे को ये कॉन्सेप्ट दिलाओ जे हमें मतलब एक साइड से चलना है, हमें फुटपाथ से चलना है, हमें लेफ्ट साइड से चलना है, हमें राइट साइड में नहीं चलना है, हमें साइड करना है तो हमें लेफ्ट साइड से साइड करना है, हमें रोड क्रॉस करना है तो लेफ्ट राइट आगे पीछे देख के क्रॉस करना है। वॉक करने का ये मतलब नहीं है बच्चा हाथ पकड़ के वॉक करते रहे और आप कुछ नहीं बोलो। वॉक करते करते बच्चों को हर एक चीज़ें दिखाओ, हर एक चीज़ें बताओ, तब जाके बच्चे को समझ आ जाएगा रोड में कैसे चलना है। फिर हर एक चीज़ें दिखाओ, नेचुरली जो प्राकृतिक चीज़ें होता है वो भी दिखाना होता है। फिर बच्चे को पार्क में लेके जाके खेलना वो भी अच्छी बात होता है। अगर पार्क ले जाओ, स्लाइड करे, स्लाइड उल्टा साइड से अगर बच्चा हैंडल पकड़ के उठ पाए तो वो भी और भी अच्छा बात है, जो उसको हाथ में ग्रिप आ गया। तो पार्क जाके भी खेलने की ज़रूरत होता है, हर एक काम करने की ज़रूरत होता है। एक दिन में हर एक काम नहीं होता है। Hyper activity रेगुलर रूटीन में रखो, बाकी सारे एक्टिविटी थोड़ा थोड़ा करके रोज़ प्रैक्टिस करते रहो। तो ऐसे करके मैंने अथर्वा को इस लेवल पे लेके आया। अगर मुझे इतना एक्टिविटी इसलिए पता है क्योंकि मैंने अथर्वा के साथ किया। और दो Hyper activity मिलेगा तो वो थोड़ा टाइम लगेगा, ज़रूर मिलेगा और ज़रूर कराइए। और मेरा वीडियो जो फॉलो फॉलो करेंगे, काफ़ी पेरेंट्स का ये भी मैसेज आता है मेरा Hyper activity करके उनका बच्चा पहले से काम डाउन हो गया, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मतलब आप अगर मेरा वीडियो देख के मेरा एक्टिविटी करके आपको बच्चों में इम्प्रूवमेंट लाओगे पेरेंट्स, इससे ज़्यादा खुशी और किसी को नहीं मिलेगा, मुझे मिलेगा। तो अब मुझे लगेगा नहीं मेरा मेहनत सक्सेसफुल हुआ, किसी को तो काम आया। इसलिए पेरेंट्स मेरा रिक्वेस्ट है आप लोग ज़रूर Hyper activity करें। आप लोग कोई कोई पेरेंट्स ऐसे भी मेरे को बोलता है हम थक गया है, हमें उम्मीद छोड़ दिया है। पेरेंट्स हमें उम्मीद नहीं छोड़ना, हम उम्मीद छोड़ेंगे तो हम अपना बच्चे के साथ काम नहीं कर पाएंगे। फिर कोई कोई पेरेंट्स मेरे से क्वेश्चन पूछता है कितना देर में Hyper activity calm down होता है। इसका कोई टाइम टेबल नहीं होता है, वो डिपेंड करता है बच्चे का Hyper के ऊपर। जो ज़्यादा Hyper है उसको काम डाउन होने में दो तीन साल भी लग सकता है, आपका एक्टिविटी के ऊपर डिपेंड करेगा। अथर्वा दो साल में काम डाउन हो गया था, फिर भी अथर्वा दो साल में काम डाउन हो गया था, इतना काम डाउन नहीं हुआ था अभी जैसे बैठता है। कैसे हुआ था, रोड में लेके जाने के टाइम जैसे हाथ छोड़ के भागता था, इधर से उधर उधर से उधर, मतलब उसको छोड़ना ही मुश्किल था, गोदी में लेके चलना पड़ता था, वो वाला काम डाउन हो गया था। ऐसे नहीं है जो किसी के घर में ले जाओ, दो साल मैंने Hyper activity करा दिया और अथर्वा को किसी के घर में ले जाओ, अथर्वा शांत होके बैठ गया, कोई मेरे घर पे आया अथर्वा शांत होके बैठ गया, नहीं। दो साल Hyper activity करने के बाद अथर्वा को सीटिंग का जो प्रॉब्लम था वो ठीक हो गया था, बैठ के एक्टिविटी करने लग गई थी, बाहर जाके भागना बंद कर दिया था। लेकिन ये नहीं है जो बिल्कुल बैठ के खुद से कुछ करे। ये आया अथर्वा की फाइव इयर्स Hyper activity करने के बाद। अभी भी मैं अथर्वा के साथ Hyper activity करती हूँ। पेरेंट्स अगर मैं इतना साल से टू थाउजेंड फिफ्टीन से टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक मैंने Hyper activity अभी भी करा सकती हूँ, मैं भी इंसान हूँ, आप लोग भी इंसान हैं, आप लोग भी ज़रूर करा पाएंगे। सिर्फ हमें इच्छा की ज़रूरत है, हमें मन में ये आना चाहिए कितना टाइम में हमारा बच्चों में इम्प्रूवमेंट आएगा वो नहीं सोचना, हमें सिर्फ सोचना है, ये दिमाग में रखना है हमें करना है। अगर हमें करना है ये आप दिमाग में बैठा के लेंगे तो आप ज़रूर कर पाएंगे। अगर इम्प्रूवमेंट के तरफ देखेंगे जो इतना देर होगी इम्प्रूवमेंट नहीं आएगा तो आप निराश हो जाएंगे, फिर आप एक्टिविटी नहीं करा पाएंगे। इसलिए एक्टिविटी के लिए टाइम नहीं देखना और बच्चे का एज नहीं देखना, हमें करना है, हमें करते जाना है। तो बच्चा धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट करता है और जब धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट करेगा आपसे ज़्यादा खुशी किसी को नहीं होगा। जिन जिन का बच्चा इम्प्रूवमेंट कर लिया उस माँ को पता है कितना खुशी मिलता है। आप, आप हम अपना बच्चा देख के कितना खुशी होता है, एक एक इम्प्रूवमेंट देख के ऐसे लगता है मेरा बच्चा डॉक्टर इंजीनियर बन गया। फर्स्ट टाइम जब अथर्वा ने स्कूल में तीन तीन दिन के बाद सेट हो गया था, तब मैंने आके सारे गोली वाला को लड्डू बांटा था, इतना खुश हो गया था, ऐसे लगा था मेरा बच्चा डॉक्टर ही पास कर लिया। लेकिन क्या था, स्कूल में जाके सेट हो गया था, रोना बंद कर दिया था। ये जो इम्प्रूवमेंट था ये मेरे लिए बहुत बड़ा था। एक नॉर्मल पेरेंट्स का बच्चा डॉक्टर बनने के बाद जितना खुशी मिलता है, मुझे उतना ही खुशी मिला था, उससे भी ज़्यादा खुशी मिला था जब मेरा बच्चा स्कूल में जाके थ्री डेज के बाद सेटल हो गया था, मतलब रोना बंद कर दिया था। सेटल का मतलब ये नहीं है बैठ के हर काम करने लग गई थी। हमारा बच्चा एक साल स्पेशल स्कूल में पढ़ा था, लेकिन वो बैठने लगा था और मेरे को छोड़ के बैठने लगा था, रोना बंद कर दिया था, वो भी एक घंटे के लिए। तो वो इम्प्रूवमेंट मेरे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था मेरा बच्चा मुझे छोड़ के एक घंटा कोई पर बैठेगा। तो ऐसे मैंने अथर्वा के साथ किया। और भी एक वीडियो मिलेगा अथर्वा का किस किस एज में क्या क्या इम्प्रूवमेंट आया था। काफ़ी पेरेंट्स का मैसेज आता है, फ़ोन आता है, ऑडियो मैसेज आता है, मुझे व्हाट्सएप में मैसेज करता है, मैसेंजर में मैसेज करता है। काफ़ी पेरेंट्स पूछता है अथर्वा की इम्प्रूवमेंट किस किस एज में आया, उसका भी वीडियो मैं शेयर करूँगी, थोड़ा टाइम लगेगा। तो मेरे पास इतना, मैं इतना बिजी रहती हूँ, सिर्फ मेरा एक ही काम नहीं होता है जो मैं वीडियो बनाऊँ और अपलोड करूँ। मेरे पास बहुत सारे काम होता है, घर का काम होता है, फिर मेरा तबीयत भी साथ नहीं देता है, फिर अथर्वा के साथ काम करना होता है। अथर्वा की फरवरी का लास्ट या मार्च का फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम शुरू होगा। अभी अथर्वा की पढ़ाई का भी प्रेशर है, लेकिन अभी उतना टाइम नहीं दे पा रही हूँ क्योंकि मेरा तबीयत भी ठीक नहीं है और अथर्वा को भी डॉक्टर ने बोला रेस्ट करने के लिए। तो मेरे पास वीडियो बनाने की काम काम होता है, अथर्वा की पढ़ाने का काम होता है, अथर्वा की ऑनलाइन क्लास की काम होता है, फिर अथर्वा के साथ एक्टिविटी करने की ज़रूरत पड़ता है, फिर मुझे वीडियो बनाने के काम होता है, घर का काम होता है, बाहर का काम होता है, काफ़ी सारे काम होता है। उसके बाद ही मैं दूसरे का जो मैसेज आता है उसमें मैं रिप्लाई देती हूँ। मैं पूरी कोशिश करती हूँ मेरे से कोई नाराज़ ना हो, मेरे से किसी को दुख ना हो, मेरे से कोई हर्ट ना हो। मैं ये चाहती हूँ जो किसी को मैं दुख नहीं देना चाहती हूँ। मैं पूरी कोशिश करती हूँ हर एक की मैसेज का रिप्लाई देना। और मैं चाहती हूँ आप लोग हमेशा मुझे और अथर्वा को ऐसे सपोर्ट करते रहिए, हमेशा ऐसे ही प्यार करते रहिए। इससे ज़्यादा कुछ हमें नहीं चाहिए आप लोग से। आप लोग इतना प्यार करते हो, इतना सपोर्ट करते हो, इतना दुआ करते हो और हमेशा हमारे लिए और अथर्वा के लिए दुआ कीजिए। हम अगर ठीक रहेंगे तो आपके लिए भी हम अच्छा अच्छा वीडियो डाल पाएंगे। बहुत अच्छा अच्छा एक्टिविटी धीरे धीरे अपलोड होते रहेंगे जो शायद कोई चैनल पे भी नहीं मिले मिलेगा।
तो आप लोग इसलिए मेरे लिए दुआ कीजिए, अथर्वा के लिए दुआ कीजिए, मेरा मैं ठीक हो जाऊँ, मैं हमेशा ठीक ठाक रहूँ, मेरा हेल्थ मेरा साथ दे। तो पेरेंट्स आज यहाँ तक न्यू वीडियो लेके फिर न्यू एक्टिविटी की लेके इसके बाद जो वीडियो आएगा वो एक्टिविटी वाला वीडियो आएगा। तो आज यहाँ तक नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्टिविटी लेके मिलूँगी। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करके ज़रूर बताना। Tata bye bye, thank you so much.